मा, हम अपने संगीत की खक्षा से वापस आ गए हैं. मुझे बहुत भूख लग रही है. मुझे भी? ठीक है बच्चों, ये सेब लो और अपनी में बाट लो. तब तक मैं खाना बनाती हूँ. लेकिन मा, हम इसे कैसे बाटेंगे? ये बहुत आसान है. सेब को चाकु से दो बराबर भाग में काटो ताकि तुम दोनों को सेब का आधा हिसा मिल सके. बच्चों, आज आप अपने दैनिक जीवन में भिन के बारे में सीखेंगे. हमारे साथ आओ. आओ सीखें. भिन संख्याओं की अवधार्ना का वर्णन करना. प्रतेक भिन के अंश और हर को पहचानना. ये समझना कि किसी समुचय के पूर्ण या आंग्शिक भाग को प्रदर्शित करने के लिए भिन का प्रयोग कैसे करेंगे? दैनिक जीवन में भिन संख्याओं के उप्योग पर चर्चा करना. भिन संख्याओं क्या होती हैं? क्या आप गिन सकते हैं कि यहां कितने वृत्त हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच. यदि वृत्त का सिर्फ आधा भाग हो, तो हम इसे कैसी गिनेंगे? जी हां, हम भिन का प्रयोग करेंगे. भिन संख्याओं वे संख्याओं हैं, जो एक पूर्ण का एक भाग निरुपित करती हैं. अंश और हर, यहां एक पूरा जर्म दिन का केक है. आईए, इसे छोटे टुकडों में काटें. यदि हम केक को बीच से काटें, तो हमें दो बराबर भाग प्राप्त होंगे. हर भाग, पूरे केक का एक आधा है. हम इसे भिन के रूप में लिख सकते हैं. यह संख्या जो हर कहलाती है, हमें बताती है केक पूर्ण में से कुल कितने भागों से मिल कर बना है. उपर के संख्या को अंश कहते हैं, जो भागों की संख्या बताता है. अतह, यह केक का एक आधा है. और यह केक का दो आधा है. इसलिए, दो को दो से भाग देने पर जो की एक पूरा केक है। चतुर्थांश क्या है। आये, आप केक कुछ चार भाग में काटे। हर भाग केक के एक चौथाई भाग को निरुपित करता है। अतह भिन होगी एक चौथाई। इसे चतुर्थांश भी कहते हैं। ये केक का एक चतुर्थांच है, ये दो चतुर्थांच है, ये तीन चतुर्थांच है, और ये चार चतुर्थांच है. चार को चार से भाग देंगे, भागफल एक होगा. अतह चार चतुर्थांच मिलकर एक पूरा केक बनाते हैं. आप केको और अधिक भागों में बार सकते हैं भिन संख्याओं का मुद्रा में प्रयोग 25 पैसे के इस सक्के को देखें 25 पैसा एक सिक्का एक रुपे के सिक्के का एक चौताई होता है इस प्रकार दस रुपे का एक नोट, पचास रुपे के एक नोट का एक पाँचवा भाग होता है अतह बच्चों भिन संख्याओं का प्रयोक मुद्राओं में भी होता है समुह में भिन संख्याओं याद रखें, कि हम भिन संख्याओं का प्रयोक समुह की वस्तुओं के बारे में बात करने के लिए कर सकते हैं देखिये, इस प्लेट में तेरा बिस्किट है ये हमारा हर है लेकिन सभी बिस्किट एक ही प्रकार के नहीं है उन में से 6 चौकलेट बिसकिट हैं जबकि 7 मिल्क क्रीम वाले हैं अतह वे अंश हैं इसले हम कह सकते हैं कि ये 6 तेरवा चौकलेट बिसकिट है और 7 तेरवा मिल्क क्रीम बिसकिट है भिन संख्याओं का समय में प्रयोग क्या हम समय को भिन में विभाजित कर सकते हैं? हाँ, इस खड़ी को देखो घंटा एक पूर्ण संख्या होगी और मिनट उसका भाग होगा क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं इसलिए हर मिनट एक बटा 60 भाग है आप कह सकते हैं कि 20 मिनट 20 बटा 60 भाग के बराबर है और ये एक तिहाई के बराबर होगा भिन संख्याओं के दूसरे प्रियोग आप में से कितनों को संगीत पसंद है? बहुत अच्छे! हर किसी को संगीत पसंद है संगीत में पूरा नोट, आधा नोट, एक चौथाई नोट होते हैं और वे सब एक दूसरे से जुड़े होते हैं अतह दो आधे नोट की लंबाई एक पूरी नोट जितनी होती है और चार एक चौथाई नोट, एक पूरी नोट की लंबाई के बराबर होते हैं क्या ये अद्भुत नहीं है? इसके अलावा आपकी मा खाना बनानी में भी भिन्न संख्याओं का प्रयोग करती हैं। आप अपने लिए एक कप चाई कैसे बनाएंगे? हम्, आपको आधा कप पानी की जरूरत होगी, है की नहीं? अद्भा आपने देखा कि भिन्न संख्याओं हमारे दैनिक जीवन में हर जगा हैं और वे हमारे लिए बहुत अप्योगी हैं। हमने क्या चर्चा की? भिन्न संख्याओं वे संख्याओं हैं जो एक पून का एक भाग निरुपित करती हैं। अंश एक पून के अंचों की संख्या निरुपित करता है और हर पून के कुल भागों की संख्या को निरुपित करता है। दो आधे और चार एक चौथाई एक पून के बराबर होते हैं। भिन संख्याओं का प्रयोग मुद्रा, संगीत, सिनिमा और पाक कला और अन्य जगह होता है।